chatgpt बनाने वाली कंपनी OpenAI ने हाल ही में अपना text to video generation tool Sora AI पेश किया है। यह टूल किसी भी टेक्स्ट को वीडियो में कन्वर्ट कर सकता है। जानकारों का मानना है कि यह ai टूल भविष्य में क्रिएटिव इंडस्ट्री की तस्वीर बदल सकता है। chatgpt जैसे जेनरेटिव ai टूल बनाने वाली कंपनी OpenAI ने अपना नया text to video generating AI tool Sora पेश किया है। कंपनी के सीईओ का कहना है कि यह क्रिएटर्स के लिए एक अहम टूल साबित होगा। इस टूल के जरिए आप अपने टेक्स्ट स्क्रिप्ट का हाई क्वालिटी वीडियो क्रिएट कर सकेंगे। इन दिनों जिस तरह युवाओं के बीच शॉर्ट वीडियो और रील्स लोकप्रिय हो रहे हैं, यह ai टूल वीडियो क्रिएटर्स के लिए खास होने वाला है। आइए जानते हैं OpenAI के इस next generation text to video generating AI tool Sora के बारे में अहम बातें। Sora AI के जरिए यूजर्स अपने स्क्रिप्ट को हाई क्वालिटी प्रोफेशनल वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हैं। इस प्लेटफॉर्म की खास बात यह है कि इसमें यूजर्स को वीडियो क्रिएट करने के लिए न तो किसी फुटेज और न ही किसी इमेज का इस्तेमाल करना पड़ता है। यह ai टूल अपनी स्किल्स का इस्तेमाल करके क्रिएटिव वीडियो जनरेट कर सकता है। OpenAI के सीईओ सैम ऑल्टमैन के मुताबिक यह tool advance language model DALL-E पर काम करता है। इसे फिलहाल केवल सीमित क्रिएटर्स के लिए इनवाइट के आधार पर टेस्टिंग के लिए रोल आउट किया गया है। Imagination based video creation. OpenAI के इस artificialintelligence से लैस वीडियो जनरेटर टूल में यूजर की इमेजिनेशन के आधार पर वीडियो जनरेट किया जा सकता है। इसके लिए यूजर को अपनी स्क्रिप्ट में अपनी इमेजिनेशन का इस्तेमाल करना होगा। उदाहरण के तौर पर अगर यूजर किसी नेचुरल सीन को अपने वीडियो में देखना चाहते हैं तो वो अपने स्क्रिप्ट में इसका जिक्र करेंगे, जिसके बाद यह टूल नेचुरल सीन के साथ वीडियो को क्रिएट कर देगा। 60 सेकेंड लंबा वीडियो। कंपनी से सीईओ ने अपने सोशल मीडिया पोस्ट में बताया कि यह ai जनरेशन टूल फिलहाल 60 सेकेंड्स तक का क्रिएटिव वीडियो जनरेट कर सकता है। अन्य ai video generation tool में अधिकतम 4 सेकेंड्स तक का वीडियो क्लिप जनरेट किया जा सकता है। OpenAI से पहले भी कई टेक कंपनियों ने अपने वीडियो जनरेशन टूल की घोषणा की है, लेकिन इसकी यूनिक बात यह है कि यह इंडस्ट्री स्टैंडर्ड क्वालिटी का वीडियो जनरेट कर सकता है। बनेगा क्रिएटिव इंडस्ट्री का फ्यूचर? OpenAI का यह ai टूल भी chatgpt की तरह लोकप्रिय होने वाला है। आने वाले दिनों में यह ai टूल क्रिएटिव इंडस्ट्री जैसे कि film making, advertising, graphics design, gaming आदि को पूरी तरह से बदल देगा। इस ai टूल के जरिए हाई क्वालिटी और ग्राफिक्स वाले वीडियो जनरेट किए जा सकते हैं। हालांकि इस टूल की वजह से परंपरागत स्टॉक वीडियो जनरेशन इंडस्ट्री को खतरा हो सकता है। ai पर टेक कंपनियां कर रही फोकस। इन दिनों Google, Microsoft, Meta, X, Apple, Baidu जैसी बड़ी टेक कंपनियां जनरेटिव ai AI पर फोकस कर रही हैं।
माइक्रोसॉफ्ट का कोपायलट और गूगल की gemini AI इसका उदाहरण है। गूगल और माइक्रोसॉफ्ट ने अपने सर्च इंजन में ai फीचर को इंटीग्रेट किया है, जिसकी वजह से यूजर्स को सर्च करने का नया एक्सपीरियंस मिलने लगा है। आईबीएम इंडिया की हाल में आई रिपोर्ट के मुताबिक artificialintelligence ने पिछले साल web design, data science, digital marketing जैसे क्षेत्र में बड़ी मात्रा में नौकरियां क्रिएट की हैं। वहीं ईवाई इंडिया का अनुमान है कि 2030 तक जेनरेटिव AI के जरिए भारत की अर्थव्यवस्था बूस्ट होगी और रोजगार के बड़े अवसर पैदा होंगे। यह ai सेक्टर के लिए एक पॉजिटिव साइन है। सोरा और chatgpt जैसे ai टूल न सिर्फ एंड यूजर का काम आसान करेंगे, बल्कि इंडस्ट्री को भी इसका फायदा होने वाला है।